चुनाव तो वो जीतने वाली है नहीं, यह तो मैं साफ शब्दों में कह रहा हूँ अगर वो उस बात से मुकर रही है तो मैं उस पे क्या कह सकता हूँ मगर फिर भी मैं उनको यह कह सकता हूँ कि प्रभु राम उनको जो है सद बुद्धी दे, हिमाचल आई है, देव भूमी में आई है तो यहां से पवित्र होकर वापस बॉली वोड में जाएं और चुनाव तो वो जीतने वाली है नहीं यह तो मैं साफ शब्दों में कह रहा हूँ क्युंकि चुनाव जो है वो हिमाचल के नाम पर लड़ा जाएगा हिमाचलियत पर लड़ा जाएगा और उनको हिमाचलियत का A, B और C नहीं आता है यह मुझे अच्छी तरीके से पता है और हिमाचल की जनता को भी पता है चुनाव तो वो जीतने वाली है नहीं यह तो मैं साफ शब्दों में कह रहा हूँ सब कहना रनौत ने बाते इंटर्व्यूस में कही है कई इंटर्व्यूस उन्होंने बॉलीवोड में बड़े-बड़े फिल्म स्टार्स को दिये है कई उन्होंने टॉक्शोस करे है जहां पर उन्होंने खुद स्विकारा है और आज अगर वो उस बात से मुकर रही है तो मैं उस पर क्या कह सकता हूँ मगर फिर भी मैं उनको यह कह सकता हूँ कि प्रभु राम उनको सद बुद्धी दे हिमाचल आई है देव भूमी में आई है तो यहां से पवित्र होकर वापिस बॉलीवोड में जाएं और चुनाव तो वो जीतने वाली है नहीं हिमाचल के नाम पर लड़ा जाएगा और उनको हिमाचलियत का A, B और C नहीं आता है यह मुझे अच्छी तरीके से पता है और हिमाचल की जनता को भी पता है चुनाव तो वो जीतने वाली है नहीं यह तो मैं साफ शब्दों में कह रहा हूँ अगर वो उस बात से मुकर रही है तो मैं उस पे क्या कह सकता हूँ मगर फिर भी मैं उनको यह कह सकता हूँ कि प्रभु राम उनको सद बुद्धी दे हिमाचल आई हैं देव भूमी में आई हैं तो यहां से पवित्र होकर वापिस बॉली वोड में जाएं और चुनाव तो वो जीतने वाली है नहीं यह तो मैं साफ शब्दों में कह रहा हूँ क्यूंकि चुनाव जो है वो हिमाचल के नाम पर लड़ा जाएगा हिमाचलियत पर लड़ा जाएगा और उनको हिमाचलियत का A, B और C नहीं आता है यह मुझे अच्छी तरीके से पता है और हिमाचल की जनता को भी पता है